Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम designer frill blouse बनाएंगे और इसे हम बनाएंगे 32 साइज़ का प्रिंसेस कट के अकॉर्डिंग बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पे लाइनिंग ली अस्सी सेंटीमीटर, नेट फैब्रिक हमने जो साड़ी का में निकलता है वही लिया है, साथ में हमने उसमें वन मीटर नेट भी ली है, ठीक है, फ्रिल लगाने के लिए। तो इसकी कटिंग पहले हम पेपर पर करेंगे। blouse की टोटल लेंथ हमें थर्टीन इंच रखनी है, उसमें हम one point five inch plus करेंगे मार्जिन के लिए फ्रंट पार्ट में। ओके, अब हमें यहाँ पर शोल्डर ले लेना है, तो शोल्डर जो हमने डीप नेक के अकॉर्डिंग लेंगे और थर्टी टू साइज़ के अकॉर्डिंग शोल्डर हमने लिया है फाइव इंच। आर्महोल लेना है फाइव पॉइंट फाइव इंच। साइड से लाइन को ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर हम चेस्ट की मार्किंग करेंगे, तो चेस्ट है हमारी थर्टी टू, उसका फोर्थ पार्ट होगा एट इंच, तो एट इंच पे मार्क करना है। टू इंच मार्जिन के लिए ऐड कर देना है। यहाँ पर वेस्ट है ट्वेंटी सिक्स, उसका फोर्थ पार्ट लेना है six point five inch, two inch tucks के लिए और टू इंच मार्जिन के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ करेंगे। वन इंच से आर्महोल के साइड पर गुलाई देनी है। अब यहाँ पर हमें टक्स पॉइंट लेना है, तो पहले हम यहाँ पे नेक की विड्थ लेंगे। नेक की लेंथ हमने सिक्स पॉइंट फाइव इंच रखी है, नेक की विड्थ हमें यहाँ पर ले लेनी है थ्री पॉइंट फाइव इंच। इस तरह से एक बॉक्स बनाया, यहाँ से हमें ले लेना है ऊपर के साइड से फोर पॉइंट फाइव इंच पर और इस तरीके से शेप देनी है। नीचे इसके हाफ इंच जाएंगे और यहाँ से हमें इस टाइप से शेप देना है। अभी हमें यहाँ पे टक्स पॉइंट लेना है, तो टक्स पॉइंट आएगा हमारा नाइन पॉइंट फाइव इंच पर। यहाँ से लेंगे हम थ्री पॉइंट फाइव इंच, यहाँ से थ्री इंच। टक्स की विड्थ टू इंच लेनी है और शेप देना है। प्रिंसेस कट का शेप देना है। जो डार्ट है वो हमें चेक कर लेनी है, दोनों बराबर होनी चाहिए। कट कर देना है साइड से। ये हमारा बैक वाला पार्ट हो गया।
लाइनिंग फैब्रिक पर हम इसको कट करेंगे। यहाँ पे भी इसकी एज it is marking करनी है। इसको हम कट कर देंगे। यहाँ पे हाफ इंच का मार्जिन ऐड करना है क्योंकि ये प्रिंसेस कट वाला पार्ट है और प्रिंसेस कट में हमें हाफ इंच मार्जिन के लिए ऐड कर लेना है। सेम हम यहाँ पर भी इसको एक्स्ट्रा लेंगे। बैक वाले पार्ट को निकाल लेना है यहाँ से। इसकी हम एज it is marking कर देंगे और इसके जो हुक होंगे ना वो हमें बैक में ही रखना है। तो यहाँ पर हमें इसको हाफ इंच एक्स्ट्रा लेकर कट करना है। तो हम कहाँ से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे? यहाँ से। ये मैंने इसमें हाफ इंच एक्स्ट्रा ऐड कर लिया है। नेक थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे बैक का और कट करेंगे। अब ये हमारा फैब्रिक है जिसमें हमें फ्रंट वाला और बैक वाला पार्ट कट करना है। तो इसमें जो डिज़ाइन दी हुई है वो वैसे तो बैक की दी है, लेकिन इसे हम फ्रंट में लेंगे क्योंकि फ्रंट पे ये ज़्यादा अच्छी दिखेगी। बैक हमारा ये प्लेन आएगा और ये वैसे भी हम फ्रिल वाला बना रहे हैं तो जो स्लीव्स में जो बॉर्डर दी हुई थी वो हम बैक के साइड पर लगाएंगे। कटिंग हो गई है, स्टिचिंग करनी है। तो ये हमारा बैक पार्ट है जिसे हमने लाइनिंग के साथ स्टिच कर लिया है। आई की पट्टी हमने लगाई है, इसकी विड्थ हम थ्री इंच रखेंगे और एक साइड से हमने इसको फोल्ड भी कर लिया है। ये देखिए यहाँ से हमें इसको इस तरह से स्टिच कर देना है। तो आई की पट्टी हमारी कंप्लीट हो जाएगी।
बैक पार्ट में टक्स लगा देना है, जिसकी लेंथ हमने फोर इंच रखी है। और यहाँ पर हमने हुक की पट्टी भी लगा दी है। हुक की पट्टी नॉर्मली टू इंच की लेनी है और स्टिच करके पूरा अंदर के साइड पर इसको फोल्ड करना है। यहाँ पर हम नीचे के साइड पट्टी लगाएंगे तो पट्टी की जो विड्थ है वो हमने 1.5 इंच की रखी है। इसको साइड से फोल्ड करना है। दूसरी जो पट्टी है उसको भी हम इसी तरीके से लगाएंगे। अब ये जो बॉर्डर दी हुई है उसे हम नीचे के साइड पर लगाएंगे। ये देखिए दूसरे साइड पर भी इसी तरीके से लगा ली है। अब हमें यहाँ पे क्रॉस में पट्टी कट करनी है लाइनिंग फैब्रिक की उरेप में और इसको डबल करते हुए हम नेक पर स्टिच करेंगे। कट लगाना है। एक स्टिच हम लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर से करेंगे, पट्टी के ऊपर से। यहाँ पर एक कट लगाएंगे। अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। ये देखिए इस तरह से पट्टी लगा ली है हमने। बैक पार्ट कंप्लीट हो गया। फ्रंट वाले पार्ट को भी लाइनिंग और नेट दोनों को साथ में स्टिच करके प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच कर रहे हैं। दूसरा पार्ट भी स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए। नीचे के साइड हम पट्टी लगाएंगे। अब यहाँ पर ये नेट ली है। नेट की जो लेंथ है, जैसे कि हमने नेक कितने इंच पर लिया था, 4.5 इंच पर, तो हमें यहाँ पर टोटल इसको लेना होगा 9 इंच, ठीक है, 9 इंच लेना होगा और 2 इंच हम मार्जिन के लिए ऐड करेंगे दोनों साइड 1 1 इंच, ठीक है। तो हम कितने इंच का लेंगे इसको, 11 इंच का। तो इसकी जो विड्थ है वो हम 11 इंच की लेंगे। लेंथ हमने इसकी 30 इंच की ली है और इसको दोनों साइड से इस तरीके से फोल्ड कर देना है।
यहाँ पे हमें गैदर्स डालनी है, जहाँ पर हमने थर्टी इंच लिया है वहाँ पर इस तरीके से हम गैदर्स डालेंगे। ये देखिए इस तरह से दोनों साइड पर गैदर्स डाल ली है हमने। अब इसको हम यहाँ पर अटैच करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें इसे स्टिच करना है। अब यहाँ पर हम फिटिंग लगाएंगे। तो पहले दूसरा वाला पार्ट जो है उसको स्टिच कर लेना है, फिर हम इसमें फिटिंग लगाएंगे। तो यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट, यहाँ पर चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। दोनों साइड हमें चेस्ट और वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेकर मार्क करना है और बैक वाले साइड में हम वेस्ट का मार्क करेंगे। इस तरह से फिटिंग लगा देनी है। साइड से एक स्टिच और करेंगे। साइड से इसको फोल्ड करते हुए स्टिच कर देना है। तो फ्रेंड्स ये हमारे ब्लाउज़ का फाइनल लुक। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.